हलो फ्रेंड्स मैं हूं अलका और आज मैं आपके यह चना दाल और मुंफली की चटनी की रेसपी लेकर आएं हूं यह चटनी साउथ इंडिन ब्रेकफस्ट और इंडिन पराटोस के साथ काफी अच्छी लगती है और इसे मैंने आज रोस्ट करकर बनाया है जिससे इसका स्वाद और भी अच्छा आता है अगर आपको वेई चटनी की रेसपी अच्छी लगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें अनकमट बॉक्स में जरूर लिख कर बताएं कि आपको वेई रेसिपी कैसी लगी है तो चलिए चटनी बनाना स्टार्ट करते हैं चना दाल और मूंगफली की चटनी बनाने के लिए हमें चाहती है चना दाल आदिकटोरी मूंगफली आदिकटोरी नारियल आदिकटोरी दो पीस हरा मिच एक छोटा अद्रक का पान से चेपीस लेसन का नमक स्वादानसार या हाफ टेबल स्पून चटनी में तड़का लगाने के लिए हमें चाहिए ओईल दो टेबल स्पून सूखा लाल मिच दो पीस जीरा और राई हाफ आफ टेबल स्पून करी पत्ता पान से चेपीस और पानी चटनी बनाने के लिए गैस ओन करेंगे और एक कराई चलाएंगे और कराई को हम गर्म होने देंगे अब हम इसमें अपने मूंफली चना दास दाल कर मूंफली और चना दाल कर हम इसे मीďयूम फ्लेम पे अच्छी तरह भूनेंगे हमे इसे ज़्यादा लाल मिदे करना है इसे हलका भूनना है 4-5 पनेट हमे इसे भूनना है चना दाल और मूंफली भून चुकी है अब हमेंसे एक प्लेट में निकाल देंगे गैस ओफ कर देंगे जाल देंगे और इसमें अपनी धुना हुआ चना दाल और मूँच की डाल देंगे कटा हुआ नाडिय लेसन, मिर्च और अजरक नमक दाल कर थोड़ा पानी डाल कर चत्टी को आम एक स्मूद्न, पाइन पेस्ट में पीस कर तयार करना है चत्टी इसका तयार है अब इसे हम एक boxer बॉल में निकाल लेंगे चत्टी को शर्विंग बॉल में निकाल लिया है और इसके लिए jaap warm करेंगे करेंगे और इसे गर्म होने देंगे दो टेबल स्पूर ओयल अड्ड करेंगे हाफ टेबल स्पूर जीरा और जाइड दाने दिके तो सुखी लाल विंच और कड़ी पता डालेंगे और इसे भूनेंगे एक भून चुकी है गैस आफ कर देंगे यह देखिए हमारी तरका चटनी के लिए रडी है तरका रडी है अब हम इसे चटनी में डाल देंगे यह हमारी चना और मूं फली की चटनी रडी है आप इसे धोसा इडली उत्पम वरा के साथ खा सकते हैं कर दो कर दो कर दो